S.N.L.I.E. सच सच से आप गंवीर रूप से खायल हो गया इस मारपीट में दोनों पच्छों से आदा दर्जन लोग खायल हो गये मौत की घटना के बाद एक पच्छ की आक रोशितों ने एक बाई को तोड़ फोर कर दिया गाउ में तनाओ को देखते हुए महरवा गुठनी और नौतन की पुलिस कैम्प कर रही है मेजित तक सेउतापुर के सुनील पासवान का 22 वर्सी पुत्र अंकुर पासवान है थाना परभारी संजी कुमार ने घटना की सूचना मिलते ही मौके पर पहुँच कर चार लोगो को हिरासत में ले लिया घटना के संबंद में बताय जा रहा है कि सेउतापुर के रामा कांत राम के बेटे मोहन राम की राविवार को बाराद जाने वाली थी जिसको लेकर सुखनार के हरीराम के मसीन के पास मटकोड हो रहा था इसी दोरान सुनिल पासवान के घर आये रिष्टदार मौर्या ट्रेन पकरने के लिए बुलोरो से इस्टेसन जा रहा था उसकी गारी मटकोड में भांगडा कर रही एक लड़की के पैर पर चड़ गया जिसको हलकी चोट लग गई वा मौजूद महिलाएं गाली गलोज करने लगी वहीं पीछे से एक बाइक पर सुनिल पासवान और उनके पुत्र अंकुर पासवान आ रहे थे दोनों में बहस हो गई जिसको एकर दो पचो में जम कर मार पीठ हो गई जिसके बाद सुनिल पासवान और उसके पुत्र अंकुर पासवान के सिर पर चोट लग गई जिससे दोनों गंभीर रूप से घायल हो गए अस्थानी लोगों की मदद से घायलों को रेफरल अस्पताल में भरती कराये गया जहां चिकी सको ने अंकुर के इस्तिती नाजुक देखकर गोरखबुर रेफर कर दिया और उसके पिता को सिवान रेफर कर दिया इधर देवरिया के समीप पहुँचते ही घायलंकुर ने दम तोड़ दिया गटना के बाद मिरित्त के परिजनों में चीख पुकार मच गई पलिस शोग को कबजे में लेकर पोष्ट माणम के लिए सिवान भेज दिया अमिरित्तक की मा गुड़ी देवी ने 14 लोगों को आरूपित करते हुए आवेदन दिया है जिसमें हरिलाल राम, अनेल राम, प्रवेश राम, रंजित राम, जगरनाथ राम, मोहन राम, सोहन राम, वशिष्ट राम समेत अन्य शामिल है वहीं पुलिस ने हरिलाल राम के साथ तीन लोगों को गिरफ्तार कर लिया है थाना परवारी संजु कुमार ने बताया कि आवेदन मिला है, चार लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया है पुलिस मामले की जाच में जुट गई है ऐसे लाइफ से परवेज अख्तर की रिपूर्ट देश और दुनिया की ऐसी ही खबरों को पाने के लिए जुड़े रही हमारे साथ और हाँ अगर आप वीडियो को फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेस्बुक पेज को लाइक करें और अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो यूट्यूब चैनल को सबस्क्राइब करना मत भूलिए वीडियो को लाइक कीजिए, शेर कीजिए और अपने कमेंट सरूरे